हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं बिल्कुल अलग दही पालक की सब्ज़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी होती है। आप इसे लहसुनिया दही पालक भी कर सकते हैं। तो बस देर नहीं करते हैं, चलिए बनाते हैं पालक दही की सब्ज़ी। इसके लिए देखिए मैंने पालक लिया है आधा केजी और आपको इसको क्या करना है, चार से पाँच पानी धो लेना है और धो के इसके बाद ये जो इसकी जड़ है उसको काट लेना है। और ये देखिए मैंने पालक को पाँच से छः पानी बहुत ही अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। और इधर देखिए गैस पर हम इसको बॉयल करने के लिए रख दिए हैं। तो देखिए मैंने गैस पे इसको बॉयल करने के लिए रख दिया है। दो से तीन मिनट में ही बहुत ही अच्छे से ये जो पालक है पक जाएगा। तो बस मैं इस पालक को दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाऊंगी। तो ये आपको ढक के नहीं पकाना है, नहीं तो पालक का जो हरा कलर है वो थोड़ा सा काला पड़ जाता है, तो इसलिए आपको ढक के नहीं पकाना है। तो तीन से चार मिनट में देखिए पालक बहुत ही अच्छे से पक गया है। और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसको क्या करेंगे कि देखिए ये ठंडा हो गया है, एक प्लेट में निकाल लिया है। और इसमें से जो आधा है इसको हम क्या करेंगे, कट कर लेंगे। तो देखिए आधा को मैंने कट कर लिया है और आधा को मिक्सर के जार में डाल दिया है। तो बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी होती है। तो देखिए अब हम इसका पेस्ट बना लेंगे। तो इतनी टेस्टी होती है, रोटी या चपाती के साथ या चावल के साथ खाइएगा ये सब्ज़ी बहुत ही लाजवाब होती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। इधर मैंने दो प्याज लिए हैं और पूरा दो लहसुन लिया है। इसको हमने कूट के क्रश कर लिया है। जैसे आप लहसुन ले लीजिए और खलबट्टे से कूट लीजिए तो ये बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, तो इसलिए इसको कूट लेना है। तो आगे के प्रोसेस में इधर देखिए गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है और गैस का फ्लेम लो रखना है। लो फ्लेम में हम इस सब्ज़ी को पकाएंगे। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट मैंने बताया कि सब्ज़ी होती है। तो बस इसमें मैंने तेल डाल दिया है, दो चम्मच आपको तेल डाल देना है। तो देखिए मैंने तेल डाल दिया है। वैसे आपने पालक की कई सब्ज़ी खाई हुई, लेकिन आप एक बार इस तरह से खा के देखिए, बहुत ही लाजवाब होती है। दही पालक या लहसुनिया पालक जो भी आप कहिए। तो यहाँ मैंने जीरा डाल दिया है और मिर्च डाल दिया है और ये देखिए अब हींग डाल दे रहे हैं। तो इस सब्ज़ी में लहसुन का तेज़ फ्लेवर मतलब होता है। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने लहसुन लिया था आधा से अधिक मैंने इसमें डाल दिया है, थोड़ा बचा के रखा है तड़का के लिए। तो बस इन सबको डाल के हम भुनेंगे। तो लहसुन को आपको बहुत ज़्यादा गोल्डन फ्राई नहीं करना है, बस थोड़ा सा भुनना है। उसके बाद आपको प्याज डाल देना है। तो देखिए मैंने प्याज डाल दिया है। अगर आपको लहसुन का तेज़ फ्लेवर नहीं पसंद है तो आप लहसुन की मात्रा जो है कम कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही लाजवाब ये रेस्टोरेंट स्टाइल ये दही पालक की सब्ज़ी बनती। तो आप इसे दही पालक की करी भी कह सकते हैं। बहुत ही हेल्दी ये सब्ज़ी होती है और बहुत जल्दी बन जाती है। तो देखिए मैंने इसमें हल्दी डाल दिया है, बहुत कम मसालों से ये स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है। तो देखिए मैंने इसमें हल्दी डाल दिया है और हल्दी को हम थोड़ा भुनेंगे।
और बस ये चीज़ का ध्यान रखना है, जो लोग पालक नहीं खाते हैं उनको एक बार आप इस तरह से dahi palak ki sabji बना के दीजिए, वो ज़रूर बहुत ही पसंद से खाएंगे। तो अब देखिए ये हल्दी जो है अच्छे से भुन गई है और प्याज भी अच्छे से भुन गया है। तो अब चाट मसाला, तो देखिए मैंने चाट मसाला डाल दिया है, एक चम्मच मैंने चाट मसाला डाल दिया है और आधा चम्मच हमने नमक डाल दिया है। और ये देखिए ये सेंधा नमक है, इसे मैंने डाल दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। तो इससे इस जो dahi palak, जो lahsuniya पालक जो आप कहते हैं, उसका स्वाद जो है बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए मैंने इसमें एक चम्मच गरम मसाले डाल दिए हैं और बस इन सब मसालों को बहुत ही अच्छे से लो फ्लेम में आपको भुनना है। और अब देखिए हमने आधा चम्मच लाल मिर्च डाल दिया है। तो ये देखिए आधा चम्मच लाल मिर्च डाल दिया है क्योंकि मैंने हरी मिर्च बहुत ही कम डाली थी। बहुत ही हेल्दी ये सब्ज़ी बनती है और बहुत ही स्वादिष्ट होती है। तो अब जो मैंने पालक कट करके रखा था उसे डाल देंगे। तो ये देखिए जो मैंने पालक कट करके रखा है पहले उसको डालेंगे, फिर इसको भूनेंगे और इसके बाद हम जो पेस्ट बना के रखे हैं वो डालेंगे। तो मैंने बताया कि बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही हेल्दी सब्ज़ी बनती है ये। तो बस देखिए इसको हम दो से तीन मिनट ही भुनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है क्योंकि पालक पहले से ही पका हुआ है। तो बस इसको भुनने के बाद जो हम पेस्ट रखे हैं उसे हम डाल देंगे। तो ये देखिए ये अच्छे से भुन चुका है। लो फ्लेम करना है, लो फ्लेम में आपको भुनना है। तो देखिए अब मैंने पालक का पेस्ट रखा है उसे डाल दिया है। तो बहुत ही मैंने बताया कि स्वादिष्ट ये सब्ज़ी बनती है। तो ये देखिए बस इन सबको डाल के अच्छे से आपको मिला लेना है। तो देखिए इस सबको डाल के एक से दो मिनट ही भुनना है। ये सब चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि लो फ्लेम में भुनना है। और देखिए इसे लो फ्लेम में हम बहुत ही अच्छे से भुनेंगे। मैंने बताया कि बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्ज़ी बनती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो यहाँ पर देखिए ये अच्छे से भुन चुका है। तो देखिए इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब हम डालेंगे दही। तो ये देखिए पहले क्या करना है कि आपको दही को बहुत ही अच्छे से फेंट लेना है। इस दही में देखिए आपको बहुत ही थोड़ा सा चीनी डाल देना है, क्योंकि दही का तीखापन को संतुलित करने के लिए अगर आप एक चुटकी चीनी डाल देंगे तो इससे इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो बस चीनी आपको अच्छे से फेंट लेना है, दही को बहुत ही अच्छे से फेंटना है और अब आपको सब्जी में डाल देना है। तो देखिए ये मैंने इसको डाल दिया है और ये देखिए इस तरह से दही को डाल देना है।
और गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है। लो फ्लेम में आपको बहुत ही अच्छे से चलाना है, लगातार चलाना है ताकि जो है दही फटे भी ना। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखना है। बहुत ही स्वादिष्ट ये dahi palak ki sabji बनती है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप पालक की सब्ज़ी बनाएं तो पालक को बहुत ही अच्छे से धोएं। आप यहाँ दही की जगह मलाई भी डाल सकते हैं अगर आपको दही नहीं पसंद है। तो अब ये जो मैंने पालक उबालते समय उसका जो रस रखा था उसे भी आपको इसमें डाल देना है। तो बस इन सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर देना है। आपको जैसी ग्रेवी चाहिए, जितनी गाढ़ी, उस हिसाब से आप ये ग्रेवी रख सकते हैं। और अगर आपने पालक डालते समय नमक डाल दिया है तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ही रखिएगा। तो इधर तड़के के लिए मैंने गैस पे एक पैन रखा है, इसमें हमने जीरा डाल दिया है और लाल मिर्च डाल दिया है। और अब हम जो बचा हुआ लहसुन था उसे डाल देंगे। तो गोल्डन ब्राउन होने तक इस लहसुन के तड़के को हम भुनेंगे। एकदम नई तरीके की ये dahi palak ki sabji बनती है। दो से की जगह आप चार रोटियां खाएंगे जब इस तरह से बनाएंगे आप दही पालक की लहसुनिया वाली सब्जी। तो यहाँ पर देखिए मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और अब ये तड़का को डाल देंगे। तो ये देखिए बहुत ही लाजवाब ये दही पालक की ग्रेवी वाली सब्जी बनती है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और आप इसे गर्मा गर्म रोटी चावल के साथ, पराठे के साथ खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो देखिए दही पालक की ग्रेवी वाली सब्जी बनके तैयार है। I hope कि आपको टेस्टी लाजवाब dahi palak की lahsuniya wali sabji की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friend.